तौर पर एक receptor मौजूद होता है। तो receptor में भी एन आर्गन, सेल या फिर नर्व एंडिंग। अच्छा जी, अब हम जो है receptor की classification पढ़ लेते हैं। उसमें हमारे पास सबसे पहले क्या है, फोटो receptor. फोटो receptor क्या होते हैं? Photo mean light. Photo receptor जो लाइट को क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, डिटेक्ट कर रहे हैं। तो डिटेक्शन ऑफ लाइट के लिए कौन से receptors हैं? Photo receptor. Photo receptor कहां पर प्रेजेंट है? In the eyes. और इसकी एग्जांपल क्या है, मैंने आप लोग को पहले ही बता दी कि rod and cones, rod and cones present in the eyes. अच्छा जी, दूसरा आप लोग देखें कीमो receptor. कीमो मीन जो कि केमिकल्स, आइंस, आइंस या फिर किसी मॉलिक्यूल को डिटेक्ट कर रहे होते हैं। देखो हमारे पास ऐसे receptors होते हैं, देखो एक सेल के ऊपर या किसी भी जगह पर आपकी बॉडी में जो क्या कर रहे हैं, आइंस को, मॉलिक्यूल को, उसको क्या कर रहे हैं, डिटेक्ट कर रहे हैं। और फिर वहां से जो है हमारे पास थ्रू नर्व एंडिंग जो है ब्रेन तक पहुंच जाता है कि फला जगह में ये केमिकल है, व्हाटएवर, इतना कंसंट्रेशन है उसका, इतना नहीं है। तो ये क्या है, ये कीमो receptors हैं। अच्छा जी, अब कीमो receptors के एग्जाम्पल के बारे में आप लोगों ने क्या लिखना है। देखो एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल आप लोग के पास क्या है, देखो आप लोग जो है स्मेल कर रहे हैं ना, तो स्मेल क्या है असल में, जो है स्मेल आप लोग की, ये देखो आप लोग की सपोज करें ये आप लोग की नाक है, सही है। अच्छा जी, अब यहाँ से केमिकल जा रहे हैं बाहर, आप लोग जो है किसी भी चीज को सूंघ रहे हैं ना, तो अब ये आप लोग की नाक है। अब यहाँ पर क्या लगे हुए हैं, ऐसे receptors लगे हुए हैं, जो receptor क्या कर रहे हैं, इस इन केमिकल्स को क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। और फिर क्या कर रहे हैं, यहाँ से हमारे पास ब्रेन तक एक बाकायदा तौर पर ओल्फैक्टरी सेंटर होता है जो सूंघने के लिए है। तो आप लोग के ब्रेन को क्या मैसेज मिल गया कि फला जो है, देखो ये जो है गुलाब का फूल है, आ, किसी भी चीज़ का जो है परफ्यूम है, डिफ्रेंशिएट कर रहा है फिर ना, तो ये क्या कर रहा है, केमिकल्स को डिटेक्ट कर रहा है, परफ्यूम को, फ्रेगनेंस को, किसी भी चीज़ को। तो आप लोग के पास नोज में या नेजल एपिथेलियम में प्रेजेंट होते हैं और उसको आप लोग ओल्फेक्शन receptor भी कह सकते हैं। अच्छा जी, अब दूसरा आप लोग देखें, आप लोग की जो टंग है, टंग, टंग के ऊपर भी क्या है, receptors हैं। और वो क्या, आप लोग जो खुराक ले रहे हैं, कोई भी चीज़ साल्ट ले रहे हैं, तो साल्ट या जो भी चीज़ है वो क्या है, वो केमिकल है। और वो यहाँ से क्या आप लोग की सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जाता है कि यार बंदा आम खा रहा है, अलूचा खा रहा है, नमक खा रहा है, तो ये भी क्या हो गया, ये भी केमिकल receptor. अच्छा जी, इसके अलावा आप लोग का जो हाइपोथैलेमस है, देखो लास्ट लेक्चर में आप लोगों ने अगर देखा हो ना, इस तरह ब्रेन का आप लोग का जो हाइपोथैलेमस है ना, आ, इसके नीचे जो है इस तरह pituitary, anterior pituitary, posterior pituitary, ये क्या है, ये आप लोग का हाइपोथैलेमस है। अच्छा जी, तो हाइपोथैलेमस में क्या होते हैं, देखो ये आप लोग का हाइपोथैलेमस में भी ऐसे receptors होते हैं। और यहाँ पर क्या जा रहा है, यहाँ पर ब्लड जा रहा है, क्या जा रहा है, ब्लड जा रहा है। अब ये receptor जो है ना, यहाँ पर ब्लड, देखो ब्लड, अब ये receptor क्या करता है हाइपोथैलेमस में, ये देखता है कि यहाँ पर हमारे पास जो ब्लड है, ब्लड इसमें फलां चीज की कौन सी कंसंट्रेशन है, नमक की कितनी कंसंट्रेशन है, और इस हिसाब से जो है ये क्या कर रहा है, ये ऑस्मोटिक प्रेशर को, osmotic pressure of the blood को डिटेक्ट कर रहा है। ये क्या है हमारे पास, ये है ऑस्मो receptor. ये क्या है, ऑस्मो receptor, ऑस्मो receptor जो ऑस्मो क्या कर रहे हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर को क्या कर रहे हैं, उसको डिटेक्ट कर रहे हैं। ये ऑस्मो receptor जो है ये कहां पर प्रेजेंट है, ये हाइपोथैलेमस में प्रेजेंट है, ये आप लोग का हाइपोथैलेमस है। अब हाइपोथैलेमस में क्या है, ऑस्मो receptor, इसका फंक्शन क्या है, ये जो ब्लड गुजरती है यहां से उसको डिटेक्ट करता है और उसमें ऑस्मोटिक प्रेशर को काउंट करता है और फिर उसको रेगुलेट भी करता है। अच्छा जी, तो osmo receptor is an example of chemo receptor. आप लोगों से कोई भी पूछ सकता है, this is MCQ, this is MCQ कि आप लोग के पास ऑस्मो receptor जो है present in the hypothalamus is an example of chemo receptor. तो ये बात याद रखनी है। तो कीमो receptor में हमने क्या बात की, आप लोग के पास क्या केमिकल डिटेक्ट करता है, present in the nose, tongue या फिर आप लोग के पास हाइपोथैलेमस। ये तीन आर्गन आप लोगों ने याद रखने हैं। अच्छा अच्छा जी, अब हमारे पास है मैकेनो receptors, थर्ड नंबर। अच्छा जी, अब मैकेनो receptor जो है ये किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो ये जो है हमारे पास प्रेशर, पोजीशन और एक्सेलरेशन, प्रेशर, पोजीशन और एक्सेलरेशन को डिटेक्ट करते हैं। अच्छा जी, मैकेनो receptor में जो सबसे पहला है हमारे पास, देखो मैकेनो receptor में आप लोग के पास तीन अकसाम है, एक प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक पोजीशन के लिए, एक एक्सेलरेशन के लिए। अब मैकेनो में, मैकेनो receptor में हमारे पास जो फर्स्ट वन है प्रेशर के लिए, वो कहां पर प्रेजेंट है। देखो प्रेशर कहां पर पड़ता है, आप लोग देखें ना, हमारे पास जितना भी अक्सर मोस्टली जो प्रेशर पड़ता है ना वो स्किन पर पड़ता है। तो ये जो स्किन के लिए, जो स्किन पर receptors होते हैं तो ये प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये देखें हमारे पास स्किन के ऊपर क्या है, receptor है, और इस receptor को हम क्या नाम देते हैं, इसको हम कहते हैं पेसिनियन कार्पसल्स। अच्छा जी, तो स्किन के ऊपर कौन से receptors हैं, पेसिनियन receptor. और पेसिनियन receptor जो है वो किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, प्रेशर के लिए। देखो दोनों में पीपीआर है, देखो पेसिनियन रिसेप्ट, पेसिनियन कार्पसल और प्रेशर, तो ये किस चीज के लिए, प्रेशर ऑन द स्किन अगर अप्लाई होगी, देखो अगर मैं स्किन पर प्रेशर अप्लाई कर रहा हूं तो ये मैं किस आ, कौन से receptor जो है मेरे ब्रेन को वो करेगा, इन्फॉर्म करेगा आ, कि अब प्रेशर पड़ रहा है स्किन पर, तो वो है Pacinian corpuscle, which is example of mechano receptor. अच्छा जी, अब दूसरा देखिए, यहां पर ब्लड वेसल के अंदर जो है ब्लड जो है प्रेशर काज कर रहा है इन दीवारों पर। पाइप में जो है ना, देखो एक पाइप में अगर ब्लड जा रहा है या एक पाइप में वाटर है तो वो क्या कर रहा है, इन दीवारों पर प्रेशर अप्लाई करता है। और इन दीवारों में क्या होता है, इन दीवारों में वॉल्स पर ऐसे receptors लगे होते हैं, क्या लगे होते हैं, receptor. और ये receptor जो है ये डिटेक्ट करते हैं कि हमारे पास ब्लड प्रेशर कितना है। अच्छा जी, अब ब्लड वेसल के अंदर जो receptor दीवारों पर लगे हुए हैं, जो ब्लड प्रेशर को काउंट कर रहा है, प्रेशर को, ब्लड प्रेशर को काउंट कर रहे हैं, तो उसको हम कह रहे हैं बारो receptor. क्या नाम कहते हैं उसको हम, बारो receptor. अच्छा जी, तो baro receptor present in the blood vessel are responsible for pressure detection, blood pressure detection, which is an example of mechano receptor. ये देखें स्किन पर जो है वो क्या है, पेसिनियन, और वो प्रेशर के लिए डिटेक्ट करने के लिए एग्जांपल ऑफ क्या, मैकेनो receptor. अच्छा जी, अब प्रेशर तो हो गया, प्रेशर के आप लोग के पास स्किन और ब्लड वेसल, ये दोनों एग्जांपल है। स्किन में कौन से है, पेसिनियन कार्पसल, ब्लड वेसल में कौन से है, बारो receptor. अच्छा जी, अब पोजीशन की हम बात करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर दूसरी एक बात मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा कि ये दीवारें जो है स्ट्रेच भी, इसको हम स्ट्रेचिंग भी कहते हैं ना, अगर ब्लड प्रेशर बढ़ता है ना तो इसको हम स्ट्रेचिंग भी कहते हैं। तो आप लोग कह सकते हैं कि प्रेशर या स्ट्रेच को काउंट करने के लिए बारो receptors हैं। अच्छा जी, अच्छा जी, as far as position is concern, तो इसके लिए आप लोग के मसल में क्या है, हमारे पास मसल स्पिंडल है। कौन से हैं? मसल स्पिंडल, जो आप लोग को उसको पोजीशन के बारे में बता कि देखो मेरे मसल जो है किस पोजीशन पर है, कहाँ पर है, पोजीशन के लिए भी receptors है। अच्छा जी, अब आप लोग देखिए एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन में आप लोग के पास आप लोग के पास क्या है, देखो आप लोग के पास एक हियरिंग के लिए ये हो गया आप लोगों का कान, हियरिंग के लिए ना, हियरिंग हियरिंग के लिए receptors है और इक्विलिब्रियम के लिए present in the ear. Ear में आप लोग के पास कॉक्लिया होती है ना, कॉक्लिया के अंदर क्या होता है, फ्लूइड होता है और उस फ्लूइड में जो है ऐसे हियरिंग receptors होते हैं, हियरिंग receptor. उसकी डिटेल में आप लोग ना जाए, बस इतना ही आप लोग याद रखें कि ईयर जो है वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, दो चीज़ों के लिए, हियरिंग के लिए और दूसरा है इक्विलिब्रियम के लिए। तो एक्सेलरेशन, आप लोग जिस तरह गाड़ी में जाते हैं ना तो बहुत लोगों को जो है दिल ख़राब हो जाता है, तो वो भी क्या किस चीज़ की वजह से, इक्विलिब्रियम जो है उसका मतलब सेम नहीं रहता, एक्सेलरेशन रहता है, जिसकी वजह से ये receptor बार बार स्टिमुलेट हो जाते हैं, जो आगे जाकर हमारे पास एक वो है मोशन सिकनेस जिसकी वजह से हो जाती है। अच्छा जी, तो आप लोग के पास क्या है मैकेनो receptor में, प्रेशर receptor, पोजीशन receptor और एक्सेलरेशन। इसके अलावा एक और भी receptors हैं हमारे पास स्किन के अंदर। देखो स्किन के अंदर और भी receptors हैं। अच्छा जी, अब स्किन के ऊपर ये जो receptors हैं, एक तो ये receptor था, ये जो प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल था वो तो क्या था, पेसिनियन था। अब अगर एक बंदा है ना मेरे स्किन को ऐसे टच कर रहा है, देखो ऐसे, देखो आ, ये देखो स्किन को मैं टच कर रहा हूँ, ये क्या कर रहा हूँ मैं टच कर रहा हूँ, तो मेरे कौन से receptor स्टिमुलेट हो रहे हैं, वो उसको हम कहते हैं मीजनर receptor, मीजनर कार्पसल। क्या कहते हैं हम इसको, मीजनर कार्पसल। ये क्या है, मीजनर, मीजनर कार्पसल। तो मीजनर कार्पसल कब स्टिमुलेट हो, जब हम स्किन को टच करते हैं, एक बंदा मेरे स्किन को जस्ट टच करता है ना, तो मीजनर कार्पसल क्या होंगे, वो स्टिमुलेट होंगे। देखो सिंपली। और अगर एक बंदा जो इस तरह प्रेशर, प्रेशर अप्लाई कॉन्स्टेंटली इस तरह है प्रेशर अप्लाई कर रहा है ना, जोर लगा रहा है मेरे स्किन के ऊपर, तो फिर कौन से receptor स्टिमुलेट होंगे, फिर उसको हम कहते हैं पेसिनियन। पीछे प्रेशर इस तरह तेजी से जस्ट टच कर रहा है, सिंपली टच कर रहा है, तो उसको हम कौन से receptor, मीजनर कार्पसल। तो मीजनर कार्पसल जो है तो ये जस्ट टचिंग से स्टिमुलेट होते हैं, और अगर कोई बंदा जो है बहुत ज्यादा जोर लगा रहा है, प्रेशर लगा रहा है, तो उसकी वजह से पेसिनियन। तो this is all about mechano receptor. तो मैकेनो receptor में आप लोगों ने क्या क्या याद रखना है, देखो स्किन, स्किन के ऊपर है एक प्रेशर के लिए और दूसरा है मीजनर टच के लिए। इसके अलावा ब्लड वेसल, ब्लड वेसल में ब्लड प्रेशर के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है baro receptor, which is example of mechano receptor. इसके अलावा पोजीशन के लिए मसल स्पिंडल्स होते हैं, एक्सेलरेशन के लिए आप लोग के पास जो है हियरिंग, आप लोग के पास हियरिंग और इक्विलिब्रियम, उसके लिए receptors होते हैं प्रेजेंट इन द ईयर। ये आप लोग के पास किस चीज में आ रही है सारे के सारे, ये आ रहे हैं आप लोग के पास मैकेनो receptors में। अच्छा जी, अब हम आ रहे हैं थर्मो receptor पर। थर्मो receptor में आप लोग के पास दो किस्म के receptors हैं, एक रिस्पॉन्सिबल होते हैं कोल्ड के लिए और दूसरा आप लोग के पास रिस्पॉन्सिबल है गर्मी के लिए या कोल्ड हॉट आप लोग कह सकते हैं, कोल्ड वार्म आप लोग कह सकते हैं। अच्छा जी, तो इन दोनों के लिए ये इस किस्म के receptors हैं आप लोग के पास स्किन में। अच्छा जी, अब जो टेम्परेचर को क्या कर रहे हैं, सेंस कर रहे हैं, ये मोस्टली कहाँ पर होते हैं, ये आप लोग के पास ये भी स्किन पर होते हैं। ये कहाँ पर होते हैं, स्किन पर। तो स्किन पर आप लोग अगर काउंट करें तो हमने कितने receptor पढ़े, तीन किस्म के receptor, एक पेसिनियन, एक मीजनर कार्पसल और तीसरा हमने क्या पढ़ा टेम्परेचर के लिए थर्मो receptor. तो स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा receptors होते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा नोसीसेप्टर हैं जो कि पेन receptor हैं।
ये क्या कर रहे हैं, ये हमारे पेन को डिटेक्ट कर रहे हैं, नॉसीसेप्टर या इसको हम पेन receptor भी कहते हैं। तो ये भी मोस्टली स्किन पर ही प्रेजेंट होते हैं। अच्छा जी, so this is all about the receptors. तो receptors में जो असल जिस चीज़ में आप लोग को कंफ्यूजन होती है ना, तो वो असल में कीमो receptor और मैकेनो में अक्सर लोग को हो जाती है, बाकी सब बिल्कुल ईजी है। तो कीमो फोटो तो सिंपल है, आप लोगों ने एग्जांपल याद रखना है। फोटो receptor के rod and cone present in the eyes. अब कीमो receptor, कीमो receptor में आप लोग के पास मैंने क्या एग्जांपल दिया, नेजल एपिथेलियम का एग्जांपल दिया, टंग का दिया, और तीसरा हाइपोथैलेमस में जो ऑस्मो receptors होते हैं, these three are the example of chemo receptor. Mechano receptor में मैंने आप लोग को बता दिया कि आप लोग के पास ये तीन है। देखो प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल, पोजीशन के लिए और एक्सेलरेशन, इन तीनों को कौन काउंट कर रहा है, कौन डिटेक्ट कर रहा है, मैकेनो receptor. अब प्रेशर के लिए स्पेसिफिकली कौन रिस्पॉन्सिबल है, वो है पेसिनियन। और pressure in the blood vessel के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, बारो receptor. अब पोजीशन के लिए मसल स्पिंडल, और जो आप लोग के पास एक्सेलरेशन में मैंने बता दिया कि ईयर में कॉक्लिया के अंदर आप लोग के पास हियरिंग और इक्विलिब्रियम को काउंट करने के लिए स्पेशल receptors होते हैं। This is all about the mechano receptor. तो ये आप लोग के मैकेनो receptors हो गए। बाकी दो जो है बिल्कुल ईजी है आप लोग के पास, नॉसीसेप्टर पेन के लिए और थर्मो तो बहुत, ये तो जाहिर बात है टेम्परेचर के लिए, लेकिन थर्मो में याद रखना अच्छा कि उसमें कोल्ड भी है और वार्म भी है।